हेलो दोस्तों, welcome technical Israr YouTube channel. आज तक जो भी मैंने वीडियो बनाई है ये सबसे बेस्ट और सबसे बेहतरीन होने वाली है। इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कैसे आप अपने व्यूज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों एक बात याद रखने की है, आपके व्यूज़ अभी कितने भी आते हैं, 10, 20, 50, 1000, 2000, 3000, अगर आप ये ट्रिक इस्तेमाल करेंगे तो आपके पहले से व्यूज़ बढ़ जाएंगे। पर दोस्तों सच बात यह है कि जब व्यूज़ इंक्रीज नहीं होते हैं तो आखिर क्यों नहीं होते हैं, किस रीजन से आगे नहीं बढ़ते हैं, हमारे चैनल पे जो व्यूज़ है वो डाउन क्यों होते हैं। चैनल पे कई तरह की कई प्रॉब्लम आती है जो कि शायद किसी ने भी अब तक नहीं बताया होगा। इस वीडियो में मैं आपको एक बेहतरीन क्वालिटी और अच्छी इंफॉर्मेशन बताने वाला हूं। पहली बात आपको बताता हूं, अगर आप क्रिएटर हैं तो भाई माइंड को आज खोल देना और समझ जाना जो आपको आज समझाना चाहता हूं। आज तक ऐसी वीडियो नहीं बनी है और शायद नहीं बनने की, तो वीडियो को एंड तक देखना। एंड में मैंने एक क्वेश्चन भी आपसे पुटअप किया है, उसका आंसर जरूर से देके जाना। बट उससे पहले एक ही बात यहाँ पे बोलना चाहूंगा, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए। वैसे भी आप हर बार टारगेट जो होता है टू के का वो कंप्लीट कराई देते हो, उम्मीद करते हैं कि अब की बार भी आप कराई दोगे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपको पता है कि हम एडसेंस की प्रॉब्लम, यूट्यूब की प्रॉब्लम, हर तरह की जो समस्याएं होती है उसका समाधान हमारे चैनल पे मिलता है, क्योंकि हम क्वालिटी वीडियो के साथ विश्वास भी देते हैं। अब बात करते हैं कि आखिर हमारे यूट्यूब चैनल पे व्यूज इंक्रीज क्यों नहीं होता है। यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं और आपकी वो बीमारी को पकड़ लेता है कि ये बीमारी किस रीजन से हो रही है, किस वजह से हो रही है, अगर वो बीमारी डॉक्टर को समझ आती है तो आपको एक ही टैबलेट से, कह सकते हो एक ही खुराक से आराम होना स्टार्ट हो जाता है। तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने चैनल पे अगर व्यूज को इंक्रीज करना है तो किस हिसाब से और कैसे बात को समझना है और फिर काम करना है। अब दोस्तों जो आपको बात बताने जा रहा हूं उसको जरा समझिए। यहां पे एक वीडियो आप देख सकते हो जो कि मैंने 2 या 3 दिन पहले ये वीडियो डाली थी और यहाँ पे इस पे व्यूज़ देख सकते हो कि 18,000 व्यूज़ है। अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो ये वीडियो रिकमेंडेड में जा रही है, यानी कि इस वीडियो की रीच काफ़ी ज़्यादा हाई है और लिख रखा है ग्रेट न्यूज। ठीक है, ये वीडियो जिसको भी दिखा रहा है वो क्लिक मार रहा है, यानी कि इसको चूज कर रहा है। और यहाँ पे अगर देखोगे तो ये वीडियो रैंक पे जा रही है, इसका जो एरो है वो ऊपर की तरफ है। अब नीचे की तरफ देख सकते हो ये है एवरेज व्यू ड्यूरेशन, तो यहाँ पे देख सकते हो 2.4 पे मैंने कुछ ऐसी मिस्टेक करी है, ऐसी गलती करी है कि व्यूज इसका नीचे जा रहा है। मतलब इसको दो मिनट बयालीस सेकंड तक बंदा देख रहा है, आगे इसको देख ही नहीं रहा है, वो कट मार रहा है। बहुत कम लोगों ने ये वीडियो यहाँ तक देखी है। अब नीचे की तरफ देख सकते हो कि वॉच टाइम इस पे अच्छा खासा गेन हो रहा है, बट यहाँ पे दिक्कत इस बात की है कि वीडियो अच्छा नहीं कर रही है। अगर यहाँ पे एवरेज व्यू ड्यूरेशन की बात करें, इस चीज को बहुत सारे बंदे मेरे को ये बोलते हैं कि सर ये जो टिपिकल लिखा होता है इसका क्या मतलब होता है। टिपिकल है यहाँ पे क्या मतलब होता है, इसको एरो के ऊपर जाना और एरो को नीचे आना, और यहाँ पे जो एरो का सही का निशान है इसका यहाँ तक आना, ये क्या रीजन है। भाई एक बात बताऊं कि अगर ये बात आज आपने समझ ली तो कभी आप मार नहीं खाओगे यूट्यूब की दुनिया में, कह रहा हूं, ठीक है। अब आप समझता हूं। दूसरा आपको एक वीडियो दिखाता हूं, ठीक है। यहाँ पे एक वीडियोस और है मेरा, वो मैं यहाँ पे ओपन कर देता हूं। ये एक ओपन है। अब इस वीडियोस पे जो व्यूज है वो आप देख सकते हो। इसका एक्चुअली में मैं पूरा नहीं दिखा सकता क्योंकि ये स्पॉन्सर्ड वीडियो है और ये थोड़ा सा कम कर रही है। अब आपको दिखाता हूं कि यहाँ पे सारे की रैंकिंग देखिए आप, ये दसवें नंबर पे है और व्यूज भी आप देखें नीचे की तरफ है और यहाँ पे एवरेज व्यू ड्यूरेशन भी है नीचे की तरफ है। अब ये नीचे की तरफ साइन क्यों आता है, किस रीजन से आता है? एक्चुअली में सारा खेल किसका है, यह है टिपिकली का। अब यहाँ पे जो टिपिकल है यानी कि यूट्यूब की एल्गोरिदम ने मेरे को बताया है कि इसरार अगर ये वीडियो 11000 पे होती इस टाइम तो इसका एरो ऊपर की तरफ होता, अगर ये एवरेज व्यू 2.51 पे होती तो इसको एरो ऊपर की तरफ होता, और अगर इस वोस्ट इस वीडियो पे वॉच टाइम तैंतीस हजार के होता तो ये इस वीडियो का जो एरो है वो ऊपर की तरफ होता है। और ये रीजन से क्या होता है, जब हमारी वीडियोस पे व्यूज नहीं आते हैं, जब हमारी वीडियोस पे मतलब स्टक हो जाती है तो उसमें कुछ ना कुछ कमी होती है। इस कमी का हमें पता चला, गो टू वीडियो एनालाइज में जाता हूं और यहां पे हम देखने की कोशिश करते हैं डिस्कवरी में, तो यहां पे देख सकते हैं इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट यानी कि जो उसका सीटीआर है वो 2.0 है। इसका सारा खेल यानी कि जो इसका हमने थंबनेल बनाया था वो इतना बेकार बना है, लोगों ने वो पसंद ही नहीं करा। अब बताओ, जब लोगों ने ये पसंद नहीं करा है तो फिर ये वीडियो रुक गई, इस वीडियो को रीच रुक गई। अब आप समझिए समझिए सारा खेल यहाँ पे इंप्रेशन का है। अब आपको बैक जाता हूं मैं, जिस यूट्यूबर का इंप्रेशन बढ़ता है उस उसके यूट्यूबर के व्यूज भी आते हैं और उसके सब्सक्राइबर भी आते हैं। अब जब जरा समझिए समझिए क्या समझाना चाहता हूं, मैं बैक कर रहा हूं और यहां पे मैं आपको एनालिटिक्स पे लेके जाता हूं। यहां पे तो यहाँ पे हमारा ये है चैनल का डिस्कवरी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे कितना यहाँ पे आ सकता है, आप देख लो कितना इंप्रेशन यहाँ पे जा रहा है और ये इंप्रेशन मेरा इतना बड़ा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि करीब करीब यहाँ पे 30% ये बहुत ज़्यादा इंप्रेशन होता है, खासकर मेरा जो चैनल है उसके हिसाब से ये अच्छा खासा माना जाता है। अब आप देख सकते हो कि इंप्रेशन बढ़ गया है, ये बढ़ा किस रीजन से है, आखिर क्या हुआ है, भाई अब मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा, उस वीडियो को जरा ध्यान से समझना। अब मैंने ये वीडियो कल अपलोड करी थी। यहाँ पे अगर आप देखने वाली बात है कि ये वीडियो आठ रैंक पे रैंक कर रही है, एट पे रैंक कर रही है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो एरो है नीचे की तरफ है। इसी वीडियो में आपके बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अब इसने टिपिकली कहा था कि 2.43 अगर इसके मिनिमम एवरेज ड्यूरेशन यहाँ पे आ जाता है तो तब भी इसका यहाँ पे ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर की तरफ जाए, क्योंकि जो टिपिकली व्यू है यूट्यूब की एल्गोरिदम कह रही है कि आपके यहाँ पे टू, दो मिनट तैंतालीस सेकंड जो है अगर ये एवरेज व्यू इतना रहेगा और इसके बीच में रहेगा तो ये वीडियो ऊपर की तरफ जाएगी। अगर एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे टिक का निशान यानी कि सही का निशान क्यों है, यहाँ पे एरो का निशान क्यों है, किस रीजन से है एरो का निशान? इसका निशान इस वजह से है। आप देखो एवरेजन कह रहा है कि दो मिनट तैंतालीस सेकंड से लेके तीन मिनट पंद्रह सेकंड तक अगर ये एवरेज व्यू ड्यूरेशन रहेगा तो यहाँ पे टिक का निशान होता, बट उसने ये लिमिट क्रॉस कर दी है, यानी कि तीन मिनट पंद्रह सेकंड से भी क्रॉस कर दिया है। इस वजह से इस पे एरो का निशान है। ये वीडियो पूरे यूट्यूब पे आपको नहीं मिलेगी, सबसे पहले आपको बता रहा हूं। अब यहां पे ये सही का निशान क्यों है? क्योंकि यूट्यूब की जो टिपिकल एल्गोरिदम है उसने कहा है कि यहां पे तेरह थर्टीन के से लेके थर्टी सेवन के के बीच में अगर ये वीडियोस पे मतलब ये वो मिनट रहती है, यानी कि वो टाइम रहता है, तो यहाँ पे सही का निशान होगा। अगर ये इससे बाहर हो जाती, थर्टी सेवन के से बाहर हो जाती, तो इसका एल्गोरिदम ऊपर की तरफ चलता। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एक दूसरी वीडियो का एग्जांपल आपको देना चाहूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वीडियो मैंने बनाई थी बैड न्यूज़ करके। यहाँ पे टिपिकली व्यूज़ देख सकते हो कितना है, दस हज़ार से लेके सत्रह हज़ार से ऊपर की तरफ जा रहा है, तभी यहाँ पे एटीन थाउजेंड आ गया, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऊपर की तरफ है। यहाँ पे भी जो टिपिकली व्यूज़ है वो इससे ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इस वजह से एरो का जो निशान है वो ऊपर की तरफ है। अगर बात करें यहाँ पे वॉच टाइम पे भी, तो यहाँ पे इक्यावन के कह रहा था, बट इससे ऊपर ये जा रही है वीडियो, तो इसीलिए सभी पे ऊपर की ऊपर तरफ जा रहा है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद में ये पता चल जाएगा। डिस्कवरी में जाता हूँ तो यहाँ पे जो इंप्रेशन है यानी क्लिक थ्रू रेट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 5.7 है। हालांकि 10 से नीचे नहीं होना चाहिए, 10 से ऊपर होना चाहिए। अगर किसी का क्लिक थ्रू रेट 10 से ऊपर है तो तब इस वीडियो की जो रिक्वायरमेंट है ना वो बहुत ज़्यादा हाई थी, बहुत ज़्यादा लोग इस चीज़ को देखना चाह रहे थे कि आखिर ये बनाई वीडियो कैसे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैं बैक कर रहा हूँ, ये बनाया कि bad news Google AdSense verification अब पासपोर्ट से हो क्या, तो बंदों ने क्लिक मारा इसके ऊपर कि यार ऐसा क्या हो गया, क्या सच में ही ऐसी बात होती है। जब लोग बाग इसके अंदर वीडियोस देखेंगे तब उसको पूरी बात का पता चलेगा। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे घूम फिर के बात कहाँ पे आ जाती है, यहाँ पे आ जाती है कि आपके सीटीआर के। दोस्तों यहाँ पे दो तरीके हैं, इंप्रेशन बढ़ना, अगर आपको व्यूज इंक्रीज करने हैं, अगर आपको यहाँ पे इंप्रेशन बढ़ाना है, तो यहाँ पे दो चीजें आपको सीखनी पड़ेगी। एक सीटीआर सीखना पड़ेगा, गूगल एडसेंस का सीटीआर नहीं, आपको सीखना पड़ेगा यूट्यूब स्टूडियो का। आपको यूट्यूब का सीटीआर बढ़ाना सीखना पड़ेगा, आपका इंप्रेशन ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। और जब आपके इंप्रेशन बढ़ जाएंगे तो मेरे दोस्त यकीन मानिए फिर आपके व्यूज़ भी ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगे। अगर कोई बंदा आपसे बोले कि व्यूज़ बढ़ाने का ये ये तरीका है, देखो हर बंदा कोई ना कोई कोई ना कोई ने ट्रिक बताता है, बट यहाँ पे मैं साइंस मतलब कह सकते हो प्रैक्टिकली और जो YouTube की एल्गोरिथम है उसके हिसाब से मैंने आपको बता दिया है कि किसी भी तरह अगर आप अपना सीटीआर बढ़ा लेते हो, यहाँ पे ऑटोमेटिक यानी कि थंबनेल पे काम, सीटीआर का मतलब होता है थंबनेल पे काम करना। दोस्तों बहुत सारे मैंने ऐसे देखे हैं, जब मेरी वीडियोस का ग्राफ नीचे की तरफ जाता है तो मैं उसको थंबनेल को चेंज करता हूं और जैसे ही मैं चेंज करता हूं तो फिर उसका ग्राफ ऊपर की तरफ चला जाता है। क्यों? क्योंकि मैं सीटीआर चेक कर लेता हूं कि इसका जो सीटीआर है वो अब यहां पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं आ रहा है। तो सीटीआर बहुत डिपेंड करता है, यानी ये कह सकते हो 98% सीटीआर पे बहुत फोकस होता है। अगर आपका सीटीआर अच्छा खासा आ रहा है और यूट्यूब अच्छा इंप्रेशन दे रहा है तो वो थंबनेल की वजह से देता है। इसीलिए कहता हूं कि भाई थंबनेल बहुत अट्रैक्टिव, कलर ग्रेडिंग होना चाहिए। और आप क्या थंबनेल पे लिख रहे हो, क्या कौन सी क्लिक बैट कर रहे हो, किस हिसाब से लाइन लिख रहे हो, ये सीखना आपको बहुत जरूरी है। एक वीडियो आने वाली है, धमाकेदार वीडियो आने वाली है, जो कि मैं बताऊंगा कि थंबनेल पे कलर ग्रेडिंग कैसे की जाती है। वो वीडियो जरूर देखना, उसका लिंक मैं इस डिस्क्रिप्शन में दूंगा, एक दो दिन में वो वीडियो आ जाएगी। अगर यहां तक आप पहुंच गए हो और ये एल्गोरिदम का जो खेल है आप समझ गए हो तो भाई साहब वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपका भाई जो दिल है ना, दिल से और मन से दोनों से वीडियो बनाता है। आप ये बताओ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन पहले से पता थी या नहीं, comment में मेरे को जरूर बताना। कहने का मतलब है कि आपको यहाँ पे कुछ टॉपिक्स ऐसे भी चुनने होंगे जो कि बहुत ज़्यादा सर्चेबल है और साथ में सीटीआर का ध्यान रखना पड़ेगा, थंबनेल का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर किसी बंदे ने सच में सही तरीके से थंबनेल पे काम कर लिया और उसके अंदर उसके उस वीडियो के अंदर उसने वैल्यू डाल दी, उस वीडियो के अंदर अच्छे से प्रेजेंट कर दिया, मैं कह सकता हूं कि व्यूज़ की बाढ़ आ जाएगी और लोग बाग देखना भी आपको पसंद करेंगे। ऑटोमेटिक इंप्रेशन बढ़ता चला जाएगा और ऑटोमेटिक आपके जो वीडियो यूट्यूब की वीडियोस है वो यूट्यूब एल्गोरिदम बूस्ट मारने लगेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।